Hello friends, welcome to share market friend again. आज मैं आ, कुछ बेसिक fundamental जो इम्पोर्टेंट चीज़ें है उसके ऊपर निफ्टी और NASDAQ हंड्रेड के बीच में कंपेयर करने वाला हूँ। निफ्टी तो आप जैसे जानते हैं आ, इंडिया के जो टॉप इंडेक्सेस है B S E thirty उसमें से और साथ में निफ्टी फिफ्टी, तो निफ्टी फिफ्टी एक है जो इंडिया के मोस्टली जो फ्री फ्लोटिंग market कैपिटल है उसका eighty to ninety percent represent करता है। तो ये ओवरऑल market कंडीशंस का market वैल्यूएशन को रिप्रेजेंट करने के लिए अच्छा क्राइटेरिया है निफ्टी फिफ्टी। वैसे ही सेम america में तीन चार इंडेक्स है टॉप के, जैसे कि dow jones है, उसके बाद नैस्डैक कंपोजिट है, उसके बाद स्टैंडर्ड एंड पुअर्स का S and P five hundred ऐसा है। तो नैस्डैक कंपोजिट जो है वो america के मोस्टली सब कंपनीज़ को, मेन मेन कंपनीज़ को कवर करता है। तो उससे ही बना हुआ, उसमें जो कंपनीज़ है उससे ही बना हुआ NASDAQ हंड्रेड एक अच्छा इंडेक्स है कंपैरिजन करने के लिए। तो NASDAQ हंड्रेड में जो कंपनीज़ है वो mostly eighty percent Nasdaq composite को कवर करती है। तो इनके कॉन्स्टिट्यूएंट्स और किस सेक्टर से ये बने वो हम चेक करेंगे। सबसे पहले मैं आपको ग्राफ दिखा देता हूँ। तो ये फाइव इयर्स का या फिर फाइव इयर्स का ग्राफ है। मैक्स पे क्लिक करता हूँ मैं, तो ये स्टार्टिंग दिखाता है नाइनटीन नाइन्टी नाइन से लेकर अभी तक। तो यहाँ पे दो हज़ार आठ में बड़ा करेक्शन आया था, फिर दो हज़ार ग्यारह में थोड़ा, और फिर दो हज़ार सोलह में, और दो हज़ार सोलह और फिर कंटिन्यू अभी चल रहा है। जो रिसेंट हमने ला, लास्ट पूरा ईयर के गेंस पिछले कुछ महीनों में गंवा दिए थे। तो ये निफ्टी फिफ्टी का ग्राफ है लॉन्ग टर्म का। और अगर NASDAQ हंड्रेड जो america का है वो अगर हम कंपेयर करेंगे तो नाइनटीन नाइन्टी नाइन से सेम पकड़ेंगे तो यहाँ पे बुल market था सन दो हज़ार में, फिर बियर market दो हज़ार तीन तक चला, फिर दो हज़ार नौ में फॉल आया था, और फिर दो हज़ार सोलह और बाद में मोस्टली लास्ट फाइव ईयर से निफ्टी फिफ्टी और जो NASDAQ है वो मोस्टली सेम पैटर्न में चलते हैं, तो ज़्यादा वेरिएशन नहीं आता है उनके अंदर। क्या ये ओवरऑल कमेंट है। तो अभी इनका मैंने कुछ कॉन्स्टिट्यूएंट्स इनके टॉप निकाल के रखे हैं, वो आपको दिखा देता हूँ। तो अगर हम देखें कि निफ्टी के अंदर जो पचास स्टॉक्स है उसमें से हर स्टॉक को एक पर्टिकुलर परसेंटेज का वेटेज दिया है। मतलब अगर सौ यूनिट निफ्टी के हम पकड़ते हैं तो उसमें से इतने पर्टिकुलर ये टॉप टेन स्टॉक्स कवर करते हैं। तो ये टॉप टेन स्टॉक्स मोस्टली इनके अंदर थोड़ा भी मूवमेंट आता है तो निफ्टी में बड़ा सा मूव आ जाता है। तो इनको कवर करना एक इम्पॉर्टेंट या फिर अच्छा तरीका हम समझ सकते हैं निफ्टी को निफ्टी को समझने का। तो निफ्टी के अंदर H D F C bank का सबसे ज़्यादा, मतलब एक्चुअली ये शेयर प्राइस और रेगुलर बेसिस पे वैरी होते रहता है N S E के थ्रू, मगर मोस्टली ये नंबर्स नियर अबाउट आप पकड़ सक पकड़ के चल सकते हैं। तो H D F C bank का दस परसेंट वेट है। उसके बाद रिलायंस इंडस्ट्रीज़ भी मोस्टली दस परसेंट है।
उसके बाद एच डी एफ सी का सात परसेंट वेट है और इन्फोसिस का साढ़े छः परसेंट, I T C का साढ़े पाँच percent, I C I C I bank का साढ़े पाँच परसेंट लगभग, टाटा कंसल्टेंसी का पाँच परसेंट लगभग, Kotak Mahindra bank, L and T और एक्सिस बैंक का लगभग तीन से चार परसेंट के बीच में है। तो सेम अगर हम नैस्डैक हंड्रेड को कवर करते हैं तो आप हमारे यहाँ की कंपनीज देख सकते हैं। मेनली जो टॉप टेन कंपनीज है उसमें H D F C bank, H D F C, Reliance, Infosys, I T C, I C I C I bank, Kotak Mahindra, L and T, Axis bank, ये सब आते हैं टॉप टेन में। वैसे अगर नैस्डैक हंड्रेड जो कि america का टॉप का इंडेक्स है, उसके टॉप टेन होल्डिंग्स अगर हम चेक करते हैं तो उसके अंदर जो कंपनीज़ हैं एक्चुअली उनके प्रोडक्ट हम फ़िलहाल यूज़ भी करते हैं। तो पहला तो है एप्पल का, ये नियर अबाउट है तो एक्यूरेसी एक्सपेक्ट मत कीजिए इसे। तो एप्पल का वेटेज लगभग पंद्रह परसेंट है जो कि सबसे ज़्यादा है। आप जानते हैं एप्पल का मोबाइल फ़ोन आता है, टैब आता है, बहुत सारी चीज़ें आती है, तो वो इंडिया में भी सेल होती है। उसके बाद माइक्रोसॉफ्ट जो हम लोग ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ करते हैं उसका लगभग साढ़े सात परसेंट वेटेज है। अमेज़ॉन जो ऑनलाइन शॉपिंग साइट वगैरह है तो उसका साढ़े तीन से चार परसेंट है। गूगल के दो शेयर्स है, गूगल के क्लास सी शेयर्स है, गूगल के क्लास ए शेयर्स है, तो इनका लगभग तीन तीन परसेंट ऐसे छः छः परसेंट का छः से सात परसेंट का वेटेज है। उसके बाद फेसबुक जो हम सब यूज़ करते हैं सोशल नेटवर्किंग साइट, उसका साढ़े तीन परसेंट है। फिर जी लीड या फिर जी I lead sciences जो कि बायोटेक्नोलॉजी कंपनी है america की, उसका साढ़े तीन परसेंट लगभग है। और इंटेल जिसका प्रोसेसर या फिर कंप्यूटर रिलेटेड चीज़ें आती है, I T में भी शायद है इंटेल, तो फिर उसका साढ़े तीन परसेंट है। और सिस्को जो कंसल्टेंसी I T solutions provide करता है उसका तीन परसेंट है। और कॉमकास्ट इस कंपनी का लगभग ढाई परसेंट है। जी लीड जो है वो बायोटेक्नोलॉजी कंपनी है और कॉमकास्ट जो है टेलीकम्युनिकेशन से रिलेटेड कंपनीज है। तो आप देख सकते हैं कि टॉप टेन में नैस्डैक में america में आते हैं Apple, Microsoft, Amazon, Google, Facebook, Gilead Sciences, Intel, Google, Cisco, Comcast. मतलब ये टॉप कम टेन कंपनीज हैं जो पूरे वर्ल्ड को भी रूल करती हैं अपार्ट फ्रॉम america. और अगर इन सब का पूरे जो इंडेक्स का वेटेज अगर हम सेक्टर वाइज देखते हैं कि कौन से सेक्टर के शेयर्स उस इंडेक्स में सबसे ज़्यादा है, तो इंडिया में और america के इंडेक्स में ये एक इम्पॉर्टेंट फ़र्क दिख के आता है कि हमारे जो इंडेक्स है निफ्टी, उनको सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस करता है तीस से चा पैंतीस से चालीस परसेंट फाइनेंशियल सर्विसेज है।
जैसे कि H D F C bank है वगैरह वगैरह, जो फाइनेंस रिलेटेड एंटिटीज़ है वो सब है। उसके बाद एनर्जी हमारे इधर पंद्रह परसेंट है और I T पंद्रह परसेंट है। और और कंज्यूमर गुड्स जो कंजम्पशन से रिलेटेड कंपनीज़ है जैसे कि गोदरेज एक्सेट्रा, तो वो टेन परसेंट है। और ऑटोमोबाइल, मेटल्स, कंस्ट्रक्शन, फार्मा ये सब तीन से छः परसेंट की रेंज में और बाकी बचे हुए में डिस्ट्रीब्यूट हुआ है। तो हमारा बेसिक जो स्ट्रेस है वो financial services, energy, I T और कंज्यूमर पे है। वैसे ही सेम अगर हम नैस्डैक का देखते हैं तो इसके अंदर सबसे ज़्यादा जो है वो टेक्नोलॉजीज है। इनके टॉप टेन कंपनीज देख के ही पता चलता है कि इनका टेक्नोलॉजी, I T के तरफ रुझान, मतलब जो market कंट्रीब्यूशन है वो बहुत ज़्यादा है। उसके बाद आता है कंज्यूमर सर्विसेज, हेल्थ केयर और फिर कंज्यूमर गुड्स। तो ये बाकी के कंपनीज फाइनेंस का उनके इधर इतना कंट्रीब्यूशन नहीं है जितना हमारे इधर ओवरऑल इंडेक्स में है। उनके इधर मोस्टली डोमिनेटेड बाय टेक्नोलॉजी है, कंज्यूमर सर्विसेज है, उसके बाद हेल्थ केयर है और फिर कंज्यूमर गुड्स है, और बाकी सब अलग अलग कंपनीज में डिस्ट्रीब्यूट हुआ है। तो ये एक बेसिक जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स प्लस उनका वेटेज और उनकी ग्राफ का कंपैरिजन करने का मैंने एक छोटी सी कोशिश की है। I hope आपको पसंद आया होगा और ऐसे रिलेटेड वीडियोस में लाने की कोशिश करूँगा। share market friend, अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं। Thank you very much share market friend सुनने के लिए।